गुड मॉर्निंग, नमस्कार, जय हिंद बच्चों। मैं अभ्यंश चौहान आपका स्वागत करता हूं इजली के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पर where we learn with a smile. और स्टूडेंट्स, जैसा आप लोग जानते हैं, डेली मॉर्निंग 9 टू 10 मैं आपके सामने मौजूद होता हूं the Hindu editorial लेकर। अब आप बोलोगे सर डेली 9 बजे बोलते हो मगर आज तो 9:05 हो गया है, तो भाई थोड़ा लेट हो गया हूं, उसके लिए माफी चाहता हूं, मगर लेट हो गया हूं क्योंकि कुछ बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज भी आपको देनी थी। तो स्टूडेंट्स the Hindu editorial के बारे में डिस्कशन करते हैं, <coughs> उसके बाद बात करते हैं जो इंपॉर्टेंट न्यूज मैं आप लोगों को देना चाह रहा हूं। तो इन सारी चीजों को एक एक करके देख लेते हैं। तो the Hindu editorial के थ्रू स्टूडेंट्स हम वोकैबुलरी देखते हैं, हम ग्रामर स्किल्स देखते हैं और हम अपनी रीडिंग स्किल्स को भी इंप्रूव करते हैं, जो आपके आने वाले सभी वन डे एग्जाम्स के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। वन डे एग्जाम्स, जो यहाँ पर वन डे एग्जाम्स से मेरा मतलब है कि जितने भी भाई ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर्स होते हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हम पूरा एनालिसिस करने नहीं जाते, वो जीएस का पार्ट है। उसके लिए 8 टू 9 जीएस की जो करंट अफेयर्स की जीएस की क्लासेस हैं उनमें आप अटेंड कर सकते हैं, वहां से चीज़ें आप सीख सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हम हमेशा की तरह vocabulary, grammar skills, reading skills, cloze test हम इस वक्त नहीं कर रहे हैं क्योंकि क्लोज टेस्ट को मैंने लाने का मेरा मोटिव ये था, जब आपके एग्जाम्स चल रहे थे SSC के, तब उस टाइम पर हम क्लोज टेस्ट डेली देख रहे थे। अभी क्लोज टेस्ट को दे दिया है कुछ दिन का ब्रेक। मगर उसके पहले बच्चों कुछ इंपॉर्टेंट बातें, मैं जानता हूं कि आप लोगों ने भाई मेरी जो लास्ट सैटरडे को महामैराथन क्लास हुई थी वो बहुत पसंद करी, मगर अब इंग्लिश से आगे बढ़ना है क्योंकि सिर्फ इंग्लिश तो आपको सिलेक्शन दिलाएगी नहीं, आपके सिलेक्शन में रुकावट बनने वाली मैथ्स, उसका भी पूरा सॉल्यूशन लेकर आ चुके हैं हमारे सिद्धार्थ सर। 17 दिसंबर को, यानी कि इस सैटरडे, इस सैटरडे मैथ्स की महामैराथन क्लास होने वाली है। और भाई मैराथन के पापा ही हैं हमारे सिद्धार्थ सर। परसेंटेज, परसेंटेज पूरा A to Z, A to Z basic से लेके एडवांस लेवल तक, एग्जाम में आने वाली सारी चीजें, प्री से लेके मेंस तक सारी चीजें सिद्धार्थ सर इस महामैराथन क्लास जो 17 दिसंबर को सुबह 10 बजे से शुरू होने वाली है, इसमें सब लेकर आ रहे हैं। तो स्टूडेंट्स जुड़ना ना भूलें। पर इस हफ्ते आपको एक डबल डोज मिल रहा है। सैटरडे को तो मैथ्स की महामैराथन क्लास है, मान लिया, उसके बाद साइंस की भी महामैराथन क्लास लेकर आ रहे हैं हमारे दो एजुकेटर्स, हमारे पूजा मैम और धीरज सर। जब मैं साइंस कह रहा हूं तो साइंस का मतलब यहां पे फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो तीनों हो जाता है। तो ये महामैराथन क्लास बच्चों कल होने वाली है, यानी कि 16 दिसंबर को सुबह 10 बजे से। और एक क्लास में पूरा विज्ञान सिखाने की गारंटी पूजा मैम और धीरज सर ने ले ली है। तो इन दोनों ही महामैराथन क्लास में जुड़ना ना भूलें। अब वापस आ जाते हैं हमारे आज के the Hindu editorial session पर। प्रतीक्षा जी हमारे साथ जुड़ चुकी हैं। गुड मॉर्निंग प्रतीक्षा जी।
चलिए अब हम अपनी आगे की कार्रवाई शुरू करते हैं, आगे की कहानी समझते हैं। तो भाई आगे की कहानी ये है कि हमेशा की तरह हम आज देखने वाले हैं वर्ड ऑफ द डे, हम कवर करने वाले हैं हमारे वोकैबुलरी स्किल्स। जो लोग मेरे साथ पहले से जुड़े हुए वो जानते हैं कि वोकैब स्किल्स पढ़ने का हमारा दो तरीका होता है। एक न्यूज़पेपर कटिंग्स के थ्रू हम देखते हैं, एक डायरेक्ट हम वर्ड्स देखते हैं कि भाई ये इसका सिनोनिम है, इसके ऑपोजिट्स ये है, और उसका यूजेज, उसका यूजेज लास्ट में जब हम editorial रीड करते हैं वहां पर सारी चीजें देखते हैं। इसी के साथ रीडिंग स्किल्स जो हमारी अगेन editorial पर बेस्ड है। आज का editorial जो है स्टूडेंट्स वो हमारा सोलर एनर्जी पर बेस्ड है कि भाई सोलर एनर्जी में इंडिया क्या-क्या इंडिया के वादे थे, कहां तक अभी इंडिया पहुंच पाया है, क्या वहां पर एक्चुअली सोलर एनर्जी एक अच्छा सब्सटीट्यूट बन सकता है या नहीं बन सकता है, उन चीजों पर हम डिस्कशन करेंगे। तो चलिए आज आते हैं स्टूडेंट्स आज के वर्ड ऑफ द डे पे, और आज का हमारा वर्ड ऑफ द डे है सैवेंट। आज का हमारा वर्ड ऑफ द डे है स्टूडेंट्स सैवेंट। तो जल्दी से मुझे कमेंट करके बताएं what is the meaning of this word savant. Savant क्या वर्ड आपने ये पहले सुना है? पहले तो मुझे आप ये बताएं कि भाई आपके लिए ये नया वर्ड है या आप पहले इसको पढ़ चुके हैं। अगर नया वर्ड है तो फिर आप समझ लीजिए कि इस चीज को सेशन में इंक्लूड करने का मेरा जो मोटिव है वो मोटिव पूरा हो गया। तो सैवेंट स्टूडेंट्स यहां पर हमें एक वर्ड मिल गया है। Savant is someone who has been admitted to membership in a scholarly field. या अगर मैं इसके सिनोनिम्स देखूं तो भाई लर्न्ड पर्सन, जो बहुत ज्यादा अच्छे एजुकेटेड लोग होते हैं उनके लिए हम ये वर्ड यूज करते हैं। लर्न पर्सन या पंडित भी हम बोल सकते हैं। इसके लिए एक ईडियम भी होता है, कोई मुझे बताएगा कमेंट करके कि इसके लिए हम क्या ईडियम यूज कर सकते हैं। एक और वर्ड यूज कर सकते हैं स्टूडेंट्स, स्कॉलर। तो जल्दी से मुझे कमेंट करके बताएं कि इसके लिए एक ईडियम भी होता है, इसको हम क्या बोल सकते हैं, क्या ईडियम है वो। और यहां पर इसको अगर मैं बिल्कुल इजी वर्ड्स में लिखना चाहूं तो मैं ये लिख सकता हूं कि भाई अ वेल एजुकेटेड पर्सन। इसके लिए एक ईडियम भी होता है, वो ईडियम यहां पर हम कंपाइल करेंगे और इन वर्ड्स के बारे में डिस्कशन करेंगे। नितेश शर्मा जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, गुड मॉर्निंग नितेश जी। सैवेंट आज का हमारा वर्ड ऑफ द डे है जिसका मतलब होता है स्कॉलर या वेल एजुकेटेड पर्सन। इसके लिए एक ईडियम भी होता है students, and that idiom is man of letters. That idiom is man of letters.
तो वर्ड ऑफ द डे के ऊपर भाई यहाँ पर जैसे एक यूजेज भी दिया, एक सेंटेंस भी दिया है that she is a musical savant. Musical savant का मतलब कि भाई म्यूजिक की फील्ड में जितनी नॉलेज होनी चाहिए। सैवेंट आप याद कैसे रख सकते हो भाई, सैवेंट है मतलब भाई लेजेंड है अपनी फील्ड का, अपनी फील्ड की सारी जानकारी है उसको, not just education. Musical savant हो सकता है, पेंटिंग सैवेंट हो सकता है, किसी और फील्ड में भी सैवेंट हो सकता है। तो एक जनरल अगर मैं इस वर्ड को सम अप करूं भाई, सारी जितनी चीजें यहां पर लिखी, तो भाई एक लर्न प्रोफेशनल अपने सब्जेक्ट के बारे में अपने मास उसमें पूरी मास्टरी होना, that is what this word savant means. उसके बाद बच्चों अगला वर्ड आ जाता है, तो जल्दी से जरा मुझे कमेंट करके बताएं कि ये हूच क्या होता है। बहुत बार मतलब आप ये मान के चलिए कि अगर आप एक रेगुलर न्यूज़पेपर रीडर हैं तो आपको अक्सर ये न्यूज़ बिहार से रिलेटेड, बिहार के कॉन्टेक्स्ट में जरूर पढ़ने को मिलती है कि hooch tragedy claims several lives in dry Bihar. क्या मतलब है यहां पर ड्राई का, क्या मतलब है यहां पर हूच का, जल्दी से मुझे कमेंट करके बता दीजिए। अक्सर हम बिहार के रिस्पेक्ट में ये चीज बहुत बार सुनते हैं कि भाई जहरीली शराब पीने से 50 लोगों की मौत, 40 लोगों की मौत, इतने लोग हॉस्पिटलाइज हुए। ये न्यूज बहुत बार आती है। ये न्यूज अक्सर आप चाहे हिंदी न्यूज़पेपर पढ़ते हो या इंग्लिश न्यूज़पेपर पढ़ते हो, अक्सर आपको ये चीज सुनने को मिलता है। तो ये हूच का क्या मतलब होता है स्टूडेंट्स, जल्दी से मुझे कमेंट करके बताएं, what is the meaning of this word hooch. Nitesh Sharma ji कह रहे हैं अनसर्टेन। नहीं नितेश जी, ये अनसर्टेन नहीं है, ये जिसको हम हिंदी में बोलते हैं ना कि भाई जहरीली शराब पीने से इतने लोगों की मौत हो गई, अक्सर हम न्यूज़पेपर में पढ़ते हैं। तो हूच का मतलब होता है students liquor, liquor of inferior quality, liquor of inferior quality, या हम लिख सकते हैं liquor of illicit quality, illicit liquor, जहरीली शराब। स्प्यूरियस भी इसके लिए हम वर्ड यूज कर सकते हैं भाई, स्प्यूरियस लिकर। क्या यहां तक बात क्लियर है सभी को? क्या यहां तक आपको बात क्लियर है? तो यही चीज लिखी है कि hooch tragedy claim several lives in dry Bihar. Dry Bihar मतलब भाई बिहार एक ड्राई स्टेट है जहां पर लिकर का कंजम्पशन बैन कर रखा है नीतीश कुमार जी ने, तो अक्सर वहां पे ये जहरीली शराब और इस तरह की घटनाएं बहुत देखने को मिलती हैं। मुझे कमेंट करके आप बताएंगे कि बिहार के अलावा और ऐसे कौन से स्टेट्स हैं जो ड्राई स्टेट्स हैं।
राइट। तो ये था स्टूडेंट्स हमारा word hooch. Exam point of view से बात करूं तो ये प्रीवियस ईयर पेपर्स में एक दो बार ही आया है, बहुत बार नहीं आया है, बट क्योंकि न्यूज में चल रहा है, ट्रेंड में आ जाता है, कभी भी एग्जामिनर का मन हो सकता है कि अच्छा इस वर्ड को भी देकर देते हैं, हो सकता है सिनोनिम एंटोनिम में आ जाए, हो सकता है पूरा पूरा सेंटेंस आ जाए, हो सकता है पूरा पूरा सेंटेंस आ जाए, राइट। तो चलिए हूच से रिलेटेड इतना ही डिस्कशन करना था। अब आगे बढ़ जाते हैं, आगे बढ़ जाते हैं। आगे क्या बात लिखी है, बिल्कुल नितेश शर्मा जी करेक्ट आंसर है आपका, गुजरात बोल रहे हैं आप, बिल्कुल सही बोल रहे हैं भाई। आगे बढ़ जाते हैं, आगे क्या चीज है देखने वाली। So 3 dead in stampede at Bengal blanket distribution drive. अब यहां पर सीखने के लिए वर्ड क्या है बच्चों हमारे पास, यहां पर हमारे सीखने के लिए वर्ड हो जाता है stampede. 3 dead in stampede at Bengal blanket distribution drive. तो आपने ये देखा होगा कि भाई ठंड आते से ही बहुत सारे एनजीओज, बहुत सारे गवर्नमेंट्स, बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशंस इस तरह का डिस्ट्रीब्यूशन ड्राइव चलाते हैं कि भाई चलो आज कंबल बांट के आते हैं। तो ये कंबल बांटने के चक्कर में 3 लोगों की मौत भी हो गई। अब इसके लिए कौन जिम्मेदार है ये तो पुलिस आगे पता लगाएगी, भाई इस पे इन्वेस्टिगेशन होगा। बट यहां पर हमारे सीखने के लिए वर्ड क्या था students, that word is stampede. तो स्टैम्पीड क्या होता है जरा जल्दी से मुझे कमेंट करके बताएं। जब तक हमारे शिवम तिवारी जी, केपी फ्यूजन जी भी जुड़ चुके हैं, प्रिया सिंह भी जी जुड़ चुकी हैं, कह रही हैं पीछे देखो, मैं नहीं देखता पीछे, मैं सिर्फ और सिर्फ प्रिया सिंह जी आगे आगे ही देखना पसंद करता हूं। केपी फ्यूजन जी का आंसर आ चुका है। भगदड़ लिखा है बगदाद जैसा, बगदाद जैसा मुझे पता नहीं क्यों शुरू में ये दिखा। बिल्कुल भगदड़ मत जाना, भगदड़ मत जाना, लोगों में इधर उधर भागने लगना। तो ये अभी तो हमने जैसे पढ़ा कि भाई ब्लैंकेट डिस्ट्रीब्यूशन ड्राइव था, अक्सर आप त्योहारों के सीजन में देखते हो कि भाई माता के मंदिर गए लोग, दर्शन करने गए, भगदड़ मच गई, 5 मरे 6 घायल, इस तरह की न्यूज आप हिंदी न्यूज़पेपर्स में बहुत पढ़ते हो, पर एग्जाम में वो काम नहीं आएगा, एग्जाम में काम आएगी हमारी इंग्लिश। तो stampede is sudden, it is sudden, sudden rush of crowd, लोगों का अचानक से इधर उधर भागने लगना, भगदड़ मच जाना, यही स्टैम्पीड है। प्रिया सिंह जी कह रही हैं पीछे मतलब कैमरे की तरफ बस देखो, बोर्ड पे मत लिखो आज। अच्छा, बोर्ड पे ना लिखेंगे तो आप लोग नोट मेकिंग कैसे करोगे? फिर आप बोलोगे सर आए बस और ज्ञान दिए और चले गए। जब तक आपकी कॉपी में कोई चीज नहीं आती है ना, वो डायरेक्ट दिमाग में नहीं आती। एक पैसेज है कि पहले वो कॉपी में आएगी फिर दिमाग में आएगी, तो इसीलिए उस प्रोसेस को हमें फॉलो करना पड़ेगा।
केपीजी कह रहे हाँ सर मुझे भी आपके बोलने के बाद लगा कि इराक, हाँ ठीक है, इराक बगदाद को छोड़ देते हैं अभी, वो सब करंट अफेयर्स के इश्यूज आप करंट अफेयर्स की क्लास में एट टू नाइन डिस्कस करिए। बात हो गई बच्चों यहाँ पर स्टैम्पीड की, तो हमने हूच देख लिया, हमने स्टैम्पीड देख लिया। स्टैम्पीड के बारे में इससे ज्यादा डिस्कशन करना मुझे रेलिवेंट नहीं लगता है। आगे बढ़ जाते हैं और यहाँ पर देखते हैं कि क्या है हमारे पास वर्ड सीखने के लिए। And the next word is menace. Next word is menace. Kerala seeks to use sports to tackle drug menace. Drug menace भाई केरल में क्या, हमारे इंडिया में ही बहुत सारा यूथ इन सब चीजों से ड्रग्स की उसमें चला जा रहा है, ड्रग्स से डिस्टर्ब होता जा रहा है। तो हर तरह की गवर्नमेंट इस तरह के ड्राइव्स निकालते हैं कि भाई क्या हम कर सकते हैं, यूथ को कैसे बता, बचा सकते हैं। तो यहां पर हमारे सीखने के लिए वर्ड है स्टूडेंट्स मेनेस। जल्दी से मुझे कमेंट करके बताएं what is the meaning of this word menace. Kerala government ये सोच रही है कि भाई हम स्पोर्ट्स को यूज करें ताकि <coughs> ताकि जो भी यूथ ड्रग्स की तरफ खींचा जा रहा है उसको हम कैसे वापस ला सकते हैं। तो ड्रग मेनेस यहां पर थ्रेट, मेनेस क्या है, एक तरह का थ्रेट, एक तरह का डेंजर। गिरोह नहीं केपी फ्यूजन जी, गिरोह नहीं है, गिरोह तो अलग होता है, गिरोह नहीं। ड्रग मेनेस का मतलब यहाँ पे ड्रग थ्रेट, या अगर आप मेनेस हटा के यहाँ पर डेंजर लिख दोगे तो आप खुद ही समझो कि भाई क्या, क्या डेंजर लिखने से सेंटेंस का मीनिंग में कोई चेंज आ रहा है, कोई चेंज नहीं आ रहा है, मतलब जो लिखा है सही लिखा है। आगे बढ़ जाते हैं, आगे बढ़ जाते हैं भाई, अगला वर्ड देख लेते हैं। अगला वर्ड और अगला यहां पर क्या है हमारे पास सीखने के लिए। CBI lodged 15 cases for derogatory post since 2019 says government. अब यहां पर डेरोगेटरी क्या है, ये डेरोगेटरी रिमार्क्स बहुत बार हम न्यूज में पढ़ते हैं, बहुत बार हम न्यूज में पढ़ते हैं, बहुत बार एग्जामिनर इसको प्रीवियस ईयर पेपर्स में भी पूछ चुका है। तो जल्दी से मुझे कमेंट करके बताएं डेरोगेटरी का क्या मतलब होता है। डेरोगेटरी कमेंट करना किसी के ऊपर, what is the meaning of this word derogatory. यहां पर आगे भी अगर आप पढ़ना चाहें तो भाई आप जाकर देख सकते हैं the Hindu editorial. The Hindu पढ़ने में देखो आपको लग सकते कम से कम 3 से 4 घंटे, तो आपको ये क्लैरिटी होना चाहिए दिमाग में कि आप क्यों, क्या पर्पस है आपका। आप वोकैब बिल्डिंग के लिए द हिंदू पढ़ रहे हैं, आप न्यूज़ के लिए द हिंदू पढ़ रहे हैं, आप एंटरटेनमेंट के लिए द हिंदू पढ़ रहे हैं। ये क्लैरिटी लेकर जरूर बैठे जब भी आप न्यूज़पेपर लेके बैठे, क्योंकि कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए किसी भी चीज़ का। Just for the sake of reading कि भाई सर ने बोल दिया द हिंदू पढ़ना है तो पढ़ने चले गए, ऐसा नहीं हो सकता। आपको पता होना चाहिए कि एक घंटे बाद, दो घंटे बाद जब आप पेपर उठाएंगे, जब आप पेपर पढ़ के उठेंगे, तब आपने क्या-क्या सीखा या किस उद्देश्य से आप बैठे थे, वो उद्देश्य, वो लक्ष्य आपका क्लियर होना चाहिए। केपी फ्यूजन जी कह रहे हैं लैक ऑफ रिस्पेक्ट, नीचता जैसा काम। बिल्कुल लैक ऑफ रिस्पेक्ट या डिसरिस्पेक्टफुल एक ही तरी, एक ही बात है, एक ही चीज को लिखने के दो तरीके हो गए, लैक ऑफ रिस्पेक्ट या डिसरिस्पेक्टफुल। लैक ऑफ रिस्पेक्ट और डिसरिस्पेक्टफुल, बिल्कुल सही आंसर किया केपी जी आपने। तो इस न्यूज़पेपर कटिंग के थ्रू यहां पर देखने की चीज थी भाई डेरोगेटरी रिमार्क्स, डेरोगेटरी कमेंट्स क्या होते हैं वो हमने देख लिया है। और अब हम बढ़ जाते हैं आगे हमारे अगले वर्ड के लिए। अगला वर्ड क्या है स्टूडेंट्स यहां पर? आरबीआई के जो गवर्नर है, आरबीआई के जो गवर्नर है भाई शशिकांत दास जी, उन्होंने क्या बोला है? फिनटेक्स। फिनटेक क्या होता है? अब जैसे एडटेक कंपनी होती है कि भाई एजुकेशन प्लस टेक्नोलॉजी, वो कहलाती है edtech companies. Financial plus technology, finances को टेक्नोलॉजी के साथ जोड़ना, that is what we call as fintech company. तो फिनटेक्स को भाई आरबीआई गवर्नर ने क्या बोला है कि fintechs must heed data clients risk. अब यहां पर हमारे सीखने के लिए जो वर्ड है पहले तो उसको कर लेते साइड में, हीड। क्या यहां पर ग्रामेटिकली भी कुछ सीखने को है? यहां पर ग्रामेटिकली भी सीखने को है कि भाई मस्ट बोला है, मस्ट बोला है मतलब कंपल्शन की बात हो रही है। आरबीआई गवर्नर कोई चीज कह रहे हैं तो उस चीज को फिनटेक्स या कोई भी बैंक्स को भी अगर बोलते तो वो उसको इग्नोर नहीं कर सकता। मस्ट की जगह अगर यहां पे शुड लगा होता तो आप समझ जाते कि ठीक है गवर्नर ने क्या किया है, इस बार सजेस्ट किया है, एक सजेशन <coughs> एक सजेशन दिया है। मगर क्योंकि मस्ट लिखा है इसलिए भाई आरबीआई गवर्नर कंपल्शन करना चाह रहे हैं। तो यहां से हमारे लिए एक वर्ड आ गया है स्टूडेंट्स, हीड। जल्दी से कमेंट करके बताएं हीड का क्या मतलब होता है। केपी फ्यूजन जी कह रहे हैं हीड नहीं पता। कोई बात नहीं भाई केपी फ्यूजन जी, जरूरी नहीं है आपको सारी चीजें पता हो, और कहीं कहीं पर आपको कंफ्यूजन है, इसीलिए तो आप the Hindu editorial sessions attend करते हैं, क्योंकि आपका वोकैब बिल्डिंग हो रहा है। तो हीड का मतलब होता है students to pay attention to something.
To pay attention to something. तो स्टूडेंट्स मुझे उम्मीद है कि हीड का रिलेटेड अब आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं है। एग्जाम में ये बहुत बार पूछा जा चुका है। और अब आ जाते हैं अपने वर्ड्स पे। <coughs> ये जितने भी वर्ड्स हैं, सारा जो हमारा आज का <coughs> आज का जो हमारा editorial है वो है सोलर एनर्जी पे बेस्ड। सोलर एनर्जी के रिस्पेक्ट में इंडिया कितना आगे जा चुका है, क्या-क्या इंडिया ने कुछ प्रोग्रेस करी है, नहीं करी है, उन सारी चीज़ों पर डिस्कशन होगा। पर वो डिस्कशन करने से पहले इन वर्ड से कुछ जानकारी लेना बहुत ज़रूरी हो जाता है। केपी फ्यूजन जी कह रहे गर्म पानी के साथ दवाई ले लीजिए, जुकाम खांसी। बिल्कुल जुकाम खांसी ठीक नहीं हो रहा है काफ़ी दिन से, बट मुझे उम्मीद है कि भाई जल्द ही हो जाएगा, हो जाएगा ठीक, क्योंकि गले को रेस्ट नहीं मिलता है ना, प्रॉब्लम ये है, तो इसलिए जल्दी से उसको ठीक करने की कोशिश करेंगे। आ जाइए स्टूडेंट्स वर्ड पे। वर्ड है हमारा कनंड्रम। अब ये कनंड्रम पे जितने स्टार लगाना चाहते हो लगा लो, क्योंकि ये एक बहुत अच्छा वर्ड है। बाय अच्छा word what I am trying to say is कि एग्जाम में ये वर्ड बहुत बार आ चुका है, अभी भी आप लोग गलती करके आ रहे हैं और आने वाले ईयर्स में भी ये आ सकता है। तो अगर मैं इसको कैटेगरी में रखूं ईजी मीडियम हार्ड, तो मैं यही कहना चाहूंगा कि भाई मीडियम या मॉडरेट लेवल का ये वर्ड है। बहुत लोगों को इसका मीनिंग पता होता है, बहुत लोगों को इसका मीनिंग नहीं पता होता। तो जल्दी से मुझे कमेंट करके बताएं what is the meaning of this word conundrum. Conundrum का क्या मतलब होता है स्टूडेंट्स? कनंड्रम का मतलब होता है कि भाई एक तरह की हम प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं। So conundrum is a difficult problem. भाई आप किसी मुसीबत में फंस गए तो आप इस तरह से बोल सकते हैं कि मैं एक प्रॉब्लम में हूं या मैं इस कनंड्रम में फंस गया हूं। इसी तरह से इसी कॉन्टेक्स्ट में ये वर्ड यूज किया जाता है। फिर वही चीज कि लास्ट में जो हम editorial देखेंगे उसमें और डिटेल में समझेंगे कि भाई क्या इसका यूजेज था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगले वर्ड पे आते हैं। हेडविंड क्या होता है? एक वर्ड होता है हेडविंड, एक वर्ड होता है टेलविंड। एक वर्ड होता है हेडविंड, एक वर्ड होता है टेलविंड। तो भाई जल्दी से कमेंट करके बताइए इसमें डिफरेंस क्या है, मतलब क्या होता है इस हेडविंड का।
तो स्टूडेंट्स हेडविंड <coughs> देखो, हेडविंड और टेलविंड पहले होते क्या है वो समझते हैं, उसके बाद फिर इनका यूजेज कैसे उसको देखेंगे। तो आप अगर इस डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, सामने से विंड आ रहा है तो वो हेडविंड है, मतलब आपके ऑपोजिशन में कोई विंड आ रही है वो हेडविंड है। और अगर आप जा रहे हैं आपके साथ साथ विंड ब्लो कर रही है तो वो टेलविंड होता है, ठीक है। तो केपीजी कह रहे हैं कि संधि विच्छेद कर, कर रहे हैं और संधि विच्छेद करके बता रहे हैं कि भाई सामने से कुछ आना, सामने से कुछ आना, बिल्कुल। तो अ विंड, पहले तो ये विंड होता क्या है उसको लिखेंगे और फिर इसका यूजेज कैसे वो देखेंगे। A wind, a wind that blows from an from an opposite direction in which you are moving. तो हेडविंड के बारे में ये तो समझ गए कि भाई ऑपोजिट डायरेक्शन से आने वाली विंड। अब इसको इस कॉन्टेक्स्ट में कैसे यूज करें भाई जो हमने देखा है अभी, तो आप ऐसा बोल सकते हो कि भाई a stage of less profits in an organisation, किसी ऑर्गेनाइजेशन किसी संस्था में भाई ऐसा स्टेज आ जाना कि प्रॉफिट्स कम हो गए, तो जाहिर सी बात है यार हवा आपके विपरीत चल रही है तो आपको प्रॉब्लम झेलनी पड़ेगी। एक जनरल सा ये लॉजिक बनता है। आप हवा के साथ साथ चल रहे हैं तो जल्दी आगे मूव कर पाएंगे, ये बिल्कुल एक फिजिक्स का लॉ बोल सकते हैं, मैथ्स का लॉ बोल सकते हैं, ये तो रहेगा ही रहेगा। तो हेडविंड का बच्चों यही मतलब होता है। उसके बाद आ जाता है अगला word, that is quest. Quest का क्या मतलब होता है जल्दी से मुझे कमेंट करके बताएं। और लास्ट में ये सारे ही वर्ड्स यूज होंगे, क्योंकि जो मैं बोलता हूं कि भाई ठीक है वर्ड पढ़ लिया, मीनिंग पढ़ लिया, बट क्या इससे सारी चीजें हो जाएंगी? <coughs> क्या इससे ये वर्ड आपको याद रह जाएगा? इस चीज की गारंटी नहीं है। तो जो पढ़ा दैट इज वन थिंग, उसको यूज कैसे कर पा रहे हैं that is also equally important. तो क्वेस्ट का क्या मतलब होता है स्टूडेंट्स, जल्दी से मुझे कमेंट करके बताएं।
क्वेस्ट का क्या मतलब होता है, जल्दी से स्टूडेंट्स कमेंट करके मुझे बता दें। क्वेस्ट का मतलब होता है students a search. Quest is a search for something. भाई किसी चीज की खोज में निकल जाना, और खोज आप जनरली उसी चीज के में, उसी चीज के खोज में जाते हो ना भाई जो आसानी से नहीं मिलता, जो आसानी से मिल जाए वो खोज ही क्या है। तो बस इतनी चीजें ध्यान रखनी। केपी फ्यूजन जी कह रहे हैं डिजायर, डिजायर भी मतलब वही होता है कि भाई किसी चीज के पीछे आप भाग रहे हो, आप डिजायर कर रहे हो कि वो चीज आपको मिल जाए, तो यही <coughs> यही मतलब होता है स्टूडेंट्स क्वेस्ट का। फिर उसके बाद आ जाता है स्टूडेंट्स टार्डी। ये टार्डी वर्ड एग्जाम में बहुत बार आ चुका है भाई, बहुत बार आ चुका है, और अभी भी आप लोग गलतियां करके आ रहे हैं, तो जल्दी से मुझे कमेंट करके बताएं कि भाई टार्डी का क्या मतलब होता है। केपी फ्यूजन जी कह रहे हैं आपकी बात रिलेट कर ली, बिल्कुल बिल्कुल भैया केपी फ्यूजन जी। टार्डी का क्या मतलब होता है स्टूडेंट्स? टार्डी का मतलब होता है भाई किसी चीज में डिले होना, किसी चीज में बहुत ज्यादा टाइम लगना। तो आपको पता है गवर्नमेंट के प्रोसेसेस कभी-कभी ऐसे हो जाते हैं कि भाई बहुत लंबा समय लग जाता है, डिले हो जाता है, तो वो भी हमारे जो सोलर एनर्जी से रिलेटेड जो भी मिशंस हम सोच रहे हैं, जो भी हम एस्पायर कर रहे हैं कि भाई आने वाले ईयर्स में इतना इतना एनर्जी हम जनरेट करेंगे वहां से, वो उसमें रुकावट आ जाती है। तो टार्डी का मतलब यहाँ पे है slow to move, slow to move या स्लो टू रिएक्ट, या मैं ये बोल सकता हूं कि भाई लेट होना, किसी का, किसी का लेट होना। अगर इसका ऑपोजिट हम देखें, इसका ऑपोजिट देखें तो इसका ऑपोजिट होगा स्टूडेंट्स पंचुअल। <coughs> इसका ऑपोजिट अगर हम देखने जाए तो इसका ऑपोजिट हो जाएगा पंचुअल। केपी फ्यूजन जी कह रहे साउंड्स लाइक जेफ हार्डी, लगता है केपी फ्यूजन जी आप डब्ल्यू डब्ल्यू ई के बहुत बड़े फैन हैं, बहुत बढ़िया, ठीक है। जैसे भी रिलेट कर पाओ वैसे रिलेट, रिलेट कर लो। तो टार्डी का मतलब होता है स्लो टू मूव या स्लो टू रिएक्ट। जैसे गवर्नमेंट प्रोसेसेस हो जाते हैं कभी-कभी कि भाई बहुत लंबा समय लग जाता है, फाइलें अटक जाती हैं, कुछ ना कुछ सरकारी प्रक्रिया में आप फंस जाते हैं। उसी वजह से ये जो सोलर एनर्जी से रिलेटेड हम जितने भी मूवमेंट्स ले जाना चाह रहे हैं आगे, वो कभी-कभी दिक्कत में फंस जाते हैं। तभी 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 ये होता है कि भाई हम एस्पायर कुछ किया था कि इसका, इस साल के एंड तक इतना इतना मेगावाट एनर्जी हम जनरेट कर जाएंगे, बट एक्चुअल में उसको जनरेट हम नहीं कर पाते हैं। उसके बाद आ जाता है बच्चों अगला वर्ड, दैट इज पोडिया। अब पोडिया ऐसे तो बहुत खास नहीं है, बस मैं आपको बताना ये चाह रहा हूं, बताना ये चाह रहा हूं कि एक वर्ड होता है पोडियम। पोडियम, पोडियम क्या होता है भाई? एक तरह का रेज्ड प्लेटफॉर्म, पोडियम पर खड़े होकर ही स्पीच वगैरह दी जाती, भाई प्लेटफॉर्म हो गया या स्टेज आप बोल सकते हैं। अब पोडियम का प्लूरल क्या होता है? पोडियम के दो प्लूरल फॉर्म होते हैं। पहला फॉर्म होता है यही जो यहां पर लिखा हुआ है, दैट इज पोडिया, और कहीं-कहीं पर आपको ऐसे भी देखने को मिलेगा पोडियम्स। तो करेक्ट दोनों होते हैं, कंफ्यूज मत हो जाना। एग्जामिनर क्या करेगा कि पोडिया लिख देगा, पोडिया के साथ यहां पर प्लूरल वर्ब यूज कर देगा, या पोडिया के साथ प्लूरल आना तो प्लूरल चाहिए, एग्जामिनर क्या करेगा सिंगुलर वर्ब यूज कर देगा। एग्जामिनर पोडिया के साथ सिंगुलर वर्ब यूज कर देगा, एरर डिटेक्शन का क्वेश्चन बना देगा। सिंगुलर वर्ब यूज करके एरर डिटेक्शन का क्वेश्चन बना देगा। अब आपको अगर इंफॉर्मेशन ही नहीं है, आपको जानकारी ही नहीं है कि भाई पोडिया क्या है, तो फिर हो गया काम, काम तमाम, नंबर कट गए, एग्जामिनर की जीत हो गई, आप हार गए। तो भाई ऐसा नहीं होने देना है, ध्यान रखना है कि पोडियम का प्लूरल एक पोडिया भी होता है, पोडियम का एक प्लूरल फॉर्म पोडिया भी होता है। यही चीज हमें ध्यान रखनी थी। अब आगे बढ़ जाते हैं, फिर से बात कर लेते हैं अगला word, and that next word is parity. Next word is parity. मजा आता है सर आपके साथ नए नए words. Thank you so much KP fusion ji, मजा आएगा। आप 15 दिन भी क्लास में रुकोगे तो 15 दिन में आप ये मानो कि 200 से 300 एक ऐसे वर्ड्स जो आपको ना सिर्फ एग्जाम में, आपके डेली लाइफ में भी बहुत हेल्प करने वाले हैं, इस चीज की गारंटी है। तो चलिए अगले वर्ड पे आ जाते हैं। Next word is parity. Next word is parity. Parity से पहले हम ये देखेंगे कि भाई ये पैरिटी आया क्या है। तो ये पार, पी ए आर, पार का मतलब होता है इक्वल। सो पैरिटी का एक सिंपल सा मतलब अगर हम देखने जाएं तो पैरिटी का मतलब होगा स्टूडेंट्स इक्वालिटी। पैरिटी का मतलब होगा यहां पर क्या? इक्वालिटी। तो मुझे उम्मीद है कि ये वर्ड पैरिटी भी अब अगर एग्जाम में आता है तो आपको ट्रबल नहीं करेगा, क्योंकि ये भी प्रीवियस ईयर पेपर्स में बार-बार पूछा जा चुका है।
फिर लाइक आई ऑलवेज से, आप मेरी कही हुई किसी भी बात को सच ना माने, आप जाए प्रीवियस ईयर पेपर्स उठाकर देखें, तब आपको रियलाइज होगा कि जब अभ्यांश सर ये सारी चीजें बता रहे थे, हम तो भाई यूट्यूब पर दूसरे वीडियोस देख रहे थे, अपने काम की चीजें नहीं देख रहे थे। तो भाई बिल्कुल वही चीज है कि जाओ पेपर उठाओ, देखो, फिर वापस आओ, फिर आपको समझ में आएगा कि ये सारी चीजें हम क्यों पढ़ रहे थे, क्या इसका लेना देना था हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, क्यों इतना इंपॉर्टेंट था। नेक्स्ट वर्ड है students viable. What is the meaning of this word viable? Viable, viable मतलब भाई कोई भी आइडिया कितना वायबल है, कितना प्रैक्टिकल है, कितना उसको प्रैक्टिकली एप्लीकेबल है, वही सारी चीजें जहां जहां हम इन वर्ड्स का यूज करते हैं वहीं पर हम वायबल का भी यूज कर सकते हैं। ये हमारा अभी जो वर्ड है, इसके बाद फिर हम सारी चीजें देखेंगे हमारे कटिंग्स में, सारी चीजें भरोसेमंद, या आप बोल सकते हैं प्रैक्टिकल आइडिया, प्रैक्टिकल आइडिया या सस्टेनेबल, प्रैक्टिकल आइडिया या सस्टेनेबल, यही इन्हीं सारे कॉन्टेक्स्ट में हम इस वर्ड वायबल का यूज करते हैं। उसके बाद बच्चों आगे बढ़ जाते हैं, एक ऐसा वर्ड जो बहुत कॉमन वर्ड है, एक ऐसा वर्ड जो बहुत ज्यादा कॉमन वर्ड है, एग्जामिनर बहुत बार इसको इतने बार पूछ चुका है ना, इतने बार पूछ चुका है कि ये वर्ड तो मुझे लगता है जो बच्चे पहली बार भी एग्जाम में अपीयर हो रहे हैं वो भी करेक्ट करके आते होंगे। फिर भी <coughs> फिर भी मुझे जरूरी लगा कि इस वर्ड को सेशन में इंक्लूड करूं, क्योंकि हो सकता है कभी-कभी ये आसान वर्ड्स भी दिमाग से चूक जाते हैं, तो हम इन पर ध्यान देते हैं, हम इन पर ध्यान देते हैं। जल्दी से बता दीजिए भाई क्या मतलब होता है इस वर्ड पेनेसी का। पेनेसी, पेनेसी इज क्योर या रेमेडी, पेनेसी इज क्योर और रेमेडी फॉर ऑल डिजीजेस।
जिसे कहते हैं ना हर मर्ज की दवा, हर चीज का सॉल्यूशन, तो वही जैसे मैं बोलता हूं कि भाई the Hindu editorial आपके इंग्लिश के हर मर्ज की दवा है, the Hindu न्यूज़पेपर आपके इंग्लिश के हर मर्ज की दवा है। इसी तरह से ये वर्ड हमारा पेनिसी यूज होता है। वर्ड जितने <coughs> वर्ड जितने सीखने थे सीख लिए, हमने देख लिया कि ठीक है भाई इसका मीनिंग ये होता है, इसका मीनिंग ये होता है, ये सारी चीजें देख ली। अब <coughs> यूज कैसे हो रहे वो सारी चीजें देखते हैं। सो एनर्जी कनंड्रम, कनंड्रम जो मैंने अभी आपको बच्चों सेशन के स्टार्टिंग में बताया, कनंड्रम का मतलब होता है अ डिफिकल्ट प्रॉब्लम। कनंड्रम का मतलब होता है डिफिकल्ट प्रॉब्लम। अब प्रॉब्लम क्या है? On India betting big on solar power. India solar power, solar energy के लिहाज से अभी तक कहां पर पहुंच चुका है, इंडिया क्या-क्या एस्पायर कर रहा था, कहां तक जाना चाह रहा था, किस हद तक वो पहुंचा है, वो सारी चीजें अब हम देखने वाले हैं। <coughs> एट द कोर, कोर मतलब यहाँ पे क्या है कि बिल्कुल सेंटर में, कि जितने भी इस तरह के एनर्जी सोर्सेज हैं उसमें से सोलर पावर एनर्जी जो है सबसे सेंटर पे है, सबसे इंपॉर्टेंट है रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज के मामले में। At the core of India's energy transformation is its bet on solar power. Based on a commitment to address the global climate crisis, India has promised to source nearly half its energy from the non-fossil fuel sources by 2030. Non-fossil sources मतलब कोल और पेट्रोलियम के अलावा। ये अच्छा वर्ड सिखाया आपने, conundrum. Thank you KP fusion ji, सारे ही वर्ड्स अच्छे हैं, आपके काम आएंगे। So India has promised to source nearly half its energy from non-fossil fuel sources by 2030 and in the short term source at least 60% of its renewable so renewable energy from solar power. तो भाई जितनी भी रिन्यूएबल एनर्जी इंडिया बनाने को एस्पायर कर रहा है, इट इज एक्सपेक्टिंग कि 60% पार्ट उसका सोलर एनर्जी से ही हो जाएगा। However, a disclosure in Parliament by the Minister of Power, New and Renewable Energy suggests that India faces significant headwind in this quest. इस, इस कोशिश में, इस जर्नी में इंडिया को काफी हेडविंड का सामना करना पड़ रहा है। मतलब बहुत सारे ऐसे ऑब्स्टिकल, इंपेडिमेंट उसके सामने आ रहे हैं कि जो जो वो सोच रहा है वो एग्जैक्टली उसको इंप्लीमेंट नहीं कर पा रहा है। A key central policy to source solar power is facilitating the establishment of large solar parks. Small solar power projects usually translate to higher, higher per unit production cost. And so in 2014, the center announced the solar parks and ultra mega solar power projects policy to facilitate the creation of large parks. तो इंडिया क्या क्या एस्पायर कर रहा था कि भाई बड़े सोलर पार्क्स कितने बनाने, छोटे सोलर पार्क्स कितने बनाने, उन्हीं सारी चीजों का डेटा ये यहाँ पर दिया हुआ है।
The initial plan was to set up 25 parks capable of generating at least 20,000 megawatt by 2019. तो भाई इनिशियली गवर्नमेंट का ये सोचना था कि 25 तो ऐसे पार्क हम बनाए ही जिसमें भाई बीस हजार मेगावाट का जनरेशन हो by 2019. In 2017 the government scaled this to 61 parks to target 40,000 megawatt. तो भाई इतना सोचा था और उसके बाद फिर और गवर्नमेंट ने उसको अपनी कैपेसिटी बढ़ाने की कोशिश करी। इंपेडिमेंट, इंपेडिमेंट याद आ गया सर, केपी फ्यूजन जी। अच्छा, it emerges however as of 2022 that only a fourth of the capacity, मतलब जितना सोचा था उसका सिर्फ वन फोर्थ ही अभी हो पाया है। One fourth of the capacity has been achieved. That is project worth 10,000 megawatt have been commissioned. 4 projects have been cancelled. अब कुछ कुछ प्रोजेक्ट कैंसिल भी हुए, कैंसिल होने के पीछे क्या रीजन था वो सारी चीजें भी देख लेते हैं। By the centre's own admission due to tardy process. तो ये टार्डी जिसको हिंदी में <coughs> जिसको हिंदी में हम बोलते हैं ना लेट लतीफी हो रही है बहुत, तो वही जो टार्डी प्रोसेसेस है। The road blocks in the centre's estimate have been challenges in acquiring land with a clear title, setting up infrastructure necessary to transmit power produced at these parks to the grid, and in, in an unusual disclosure, environmental issues in Rajasthan and Gujarat where projects have been halted. Halted मतलब कि भाई स्टॉप कर दिए, रोक दिए गए, because their transmission lines encroach upon the habitat of the critically endangered great Indian bustard. तो भाई जितने भी आपको प्रोजेक्ट्स लाने हैं सोलर एनर्जी से रिलेटेड या किसी भी चीज़ से रिलेटेड, उसमें एनवायरनमेंट का ध्यान रखना भी बहुत ज़रूरी है कि भाई जो यहाँ पर क्रिटिकली इंडेंजर्ड स्पेशी है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, अब उसके भाई जहाँ पर उसका हैबिटेट है, जहाँ पर वो रहता है, उसके थ्रू होके जा रहा था। एंक्रोच करना मतलब वही कि to use more than what is, उससे ज़्यादा भाई, uh, क्या बोलते हैं, to use more than what is allotted, कि जितना आपको अलॉट किया है उससे ज़्यादा आप यूज कर जाएं, वही इंक्रोचमेंट होता है। तो ये सारी चीज़ें थी। उसके बाद आगे क्या हुआ फिर इसके आगे वो देखते हैं। <clears throat> Notwithstanding its claims on international podia, international podia मतलब इंटरनेशनल पोडियम्स की यहां पर बात हो रही है। International podiums that is on track to meeting renewable energy targets, it is no secret that India is lagging behind. By the end of 2022, India had committed to have in place one lakh seventy-five thousand megawatt of renewable energy capacity with 1 lakh megawatt from solar power. तो ये इंडिया एस्पायर तो बहुत कुछ कर रहा था कि सोलर एनर्जी के थ्रू ऐसा अचीव करेंगे वैसा अचीव करेंगे, बट हो कुछ नहीं पा रहा, उसका वन फोर्थ वन थर्ड ही अचीव कर पा रहा है। शिवराज जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, good morning Shivraj ji. However only Only around 61,000 megawatt of such capacity has actually been installed. For a few years now, there has been considerable hype around solar power achieving grid parity in India. Grid parity मतलब grid equality. ये वर्ड अभी हमने पढ़ा था थोड़ी देर पहले, parity क्या होता है। <coughs> Meaning power com- power companies are able to sell it at a price lower or as much as conventional sources. But this does not account for the subsidies on concessions front-loaded by the government. While India should continue to expand its economy on the back of renewable energy, the government must had must take a hard look at whether renewable energy power, wind or nuclear meets the standards, meets its standards of economic viability, economic sustain-, sustainability. यहाँ पर हाँ पोडियम जो बोल रहे हैं कि मंच, तो इंटरनेशनल मंच पे, इंटरनेशनल स्टेजेस पे इंडिया ये क्लेम करता रहा है कि सोलर एनर्जी के बारे में जो जो सोचा था वो हम कर पाएंगे, बट एक्चुअल स्थिति क्या है वो इस पूरे editorial में हम देख पा रहे हैं। Solar power may be a valuable tool in India's energy transformation story, but it cannot be a panacea for every need. भाई इंपॉर्टेंट तो है, पर आप ऐसा नहीं बोल सकते कि भाई सोलर पावर ही है वही सब कुछ है, इसके अलावा कुछ नहीं है। On that note I will end today's the Hindu editorial session. मुझे कमेंट करके बच्चों जरूर बताइएगा कि आज का सेशन आपको कैसा लगा, आज के सेशन में आपने कितने नए वर्ड सीखे। मैं आपको मिलूंगा कल same time the hindu editorial के साथ। तब तक के लिए students keep practicing, keep revising and keep learning with a smile. Thank you students.